रख हौसला वो मंजर भी आएगा, रख हौसला वो मंजर भी आएगा, रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। साथियों बिल्कुल सही सुना आपने, इसके आगे कैसे है? आगे सभी जुड़ गए। जीत की खातिर जुनून चाहिए और जिसमें उबाल हो ऐसा खून चाहिए। तो है ना ये सब ऐसा। बाकी मोटिवेट करते करते मैं खुद डिमोटिवेट हो जाता हूँ कभी कभी। क्यों? क्योंकि तुम लोग पढ़ते लिखते हो नहीं, एग्जाम हो नहीं रहा है, है ना? तो पढ़ाते पढ़ाते ना एक अजीब सा लगता है कि यही सब चीज़ें कितनी बार पढ़ाई जाए, है ना? आगे सभी। स्वाति दुबे जी आपका कमेंट आ रहा है, सक्षम, अंकिता, ज्योति, शिरोमणि, अंकित, शिल्पी, रामगोपाल, शिरोमणि और पंकज। देखो ये मत कहना, ये मत कहना कि लाइव नहीं है, नहीं तो जान लो फिर। आगे बढ़े चलिए। तो क्या पढ़ना है आज? दशमलव का भाग ना। UP DELED twenty days revision, प्रथम सेमेस्टर है, फर्स्ट सेमेस्टर। तो क्या क्या पढ़े थे अभी, क्या क्या पढ़ना है? दशमलव पढ़ रहे थे, दशमलव का जोड़ना घटाना गुणा भाग हो गया था, है ना? अध्याय तीन खत्म हो गया था। देखो अपवर्तक समापवर्तक तो अभी मैं जस्ट समर बैच में पढ़ाया हूँ, वो भी इसमें का हिस्सा है, अगर नहीं देखा जाके देख लीजिएगा कि पढ़ाना पड़ेगा। क्या कह रहे हो? अपवर्तक समापवर्तक पढ़ाना पड़ेगा इसमें, क्या बताइए? यूट्यूब पर जो समर बैच का डेमो आ रहा है उसमें क्लास नंबर जाके देखिए, तीन नंबर, उसमें पढ़ाया गया है अभी जल्दी में।
भाज्य अभाज्य संख्या बता दिया, एलसीएम भी आज मैं बताया हूं, है ना। सेम वही चीजें मन नहीं करता यहाँ पढ़ाने का, क्योंकि अभी जस्ट पढ़ाया हूँ नौ से दस में, अब वही चीज़ फिर यहाँ पढ़ाऊँ तो थोड़ा एक अलग हो जाता है ना। बहुत से बच्चे उसके वाले जुड़ते हैं तो वो कहते हैं कि नहीं जो है फिर वही पढ़ा रहे हैं ना, अच्छा नहीं लगता ना, क्योंकि आप लोग उसको भी देख लिया करिए। अभी जस्ट पढ़ाया हूँ, बेसिक वाले में पढ़ाया हूँ, अभी एलसीएम एचसीएफ आज पढ़ाया हूँ। तो एलसीएम एचसीएफ भी हो गया ओवर, भाज्य भाज्य भी हो गया, परसेंटेज एक नया है इसमें, और इसमें हम हाँ प्रैक्टिस करवा सकते हैं, क्वेश्चन दे सकते हैं, ये सही रहेगा। चलो बताओ, अभाज्य संख्याओं के विभाजक होते हैं कितने, बताइए। अभाज्य संख्याओं के विभाजक होते हैं कितने विभाजक होते हैं अभाज्य संख्याओं के? प्राइम नंबर के कितने डिवाइजर हो सकते हैं? अंकित बहुत अच्छा, महेश, सौम्या, ठीक है। जैसे मान लो थर्टीन ले लिया, इसका विभाजक क्या है? एक तो वन है, एक थर्टीन है बस, और क्या है? और कुछ नहीं है। उनतीस ले लिया, उनतीस का विभाजक क्या है? वन है, उनतीस है, और तो कुछ नहीं है ना, तो दो विभाजक हो सकते हैं। देखो आगे, आगे देखो, देखो देखो मगर प्यार से। अगला संख्या पचास को रोमन अंक में लिखिए। पचास को रोमन अंक में कैसे लिखेंगे बताओ? प्रैक्टिस जरूरी है बहुत, जो पढ़े हो सब। पंद्रह व पैंतीस का एचसीएफ क्या होगा? बहुत अच्छा, ठीक है, वेरी गुड, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। इसका सही जवाब सबसे पहले कोई दिया है तो इंदू का है।
ठीक है, एक चीज याद रखना, रोमन अंक हमेशा कैपिटल लेटर में लिखा जाता है, तो जो लोग स्मॉल में बता रहे हैं या कुछ और बता रहे हैं वो थोड़ा जग जाएं, ठीक है। एचसीएफ की बात करें तो ऐसा बड़े से बड़ा नंबर जिससे दोनों को एक बार में कंप्लीटली डिवाइड कर सकें तो वो पाँच होगा। भाई सिंपल सी बात है, इतना तो तुम खुद ही दिमाग लगा सकते हो। पाँच तीन पंद्रह, पाँच सत्ते पैंतीस, बाकी कोई नंबर ऐसा है नहीं जिससे दोनों कट जाए, तो बड़े से बड़ा फैक्टर क्या होगा इसका? पाँच होगा। क्या होगा? पाँच होगा। अगले क्वेश्चन पे आगे बढ़ें। वो बड़ी से बड़ी संख्या बताइए, ये 2019 में पेपर में आया था, वो बड़ी से बड़ी संख्या बताइए जिससे उनचास, उनसठ और 109 को भाग देने पर, 109 को भाग देने पर क्रमशः शेष एक, तीन व पाँच बचे। बताइए, फिर से सुन लीजिए, वो बड़ी से बड़ी संख्या बताइए जिससे उनचास, उनसठ और 109 को भाग करने पर शेषफल क्रमशः वन, थ्री एंड फाइव बचे। कितने लोग बता लेंगे? देखो यहाँ पर बड़ी से बड़ी संख्या की बात हो रही तो हमेशा अधिकतर केस में, ज्यादातर केस में एचसीएफ निकालते हैं। पता है आपको? पता है ना? इसका आंसर कोई बता रहा है? सक्षम, ज्योति, रुखसार, शिवा, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन में जहां शेषफल बचने वाली बात होती है वहां पहले जो शेषफल बच रहा है वो उस संख्या से घटाते हैं सीरियल बाय सीरियल। जैसे उनचास से एक को घटाएंगे, ठीक है, उनचास से एक को घटाएंगे, उनसठ से तीन को घटाएंगे और 109 से पाँच को घटाएंगे, फिर जो बचेगा उसका एचसीएफ निकालेंगे ना।
ऐसे होता है ना, इसका जो एच सी एफ होगा वो क्या होगा, उत्तर होगा। याद रखना इस तरह का सवाल पेपर में जरूर आ सकता है दो नंबर में। अगर ऐसी कंडीशन दे रहा है कि वो बड़ी से बड़ी संख्या बताओ जिसको फलानी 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 से घटाने पर फलाना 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 शेषफल बचे, उसका आंसर एच सी एफ होगा। लेकिन सीरियल से पहली संख्या से पहला घटा लेना, दूसर की फिर दूसर का घटा लेना, तीसर की फिर तीसर का घटा लेना, जो नई संख्या आएगी जैसे उनचास से एक घटाएंगे अड़तालीस, उनसठ से तीन घटाएंगे छप्पन, एक सौ नौ से पाँच घटाएंगे एक सौ चार, इनका एच सी एफ उत्तर होगा। इनका जो एच सी एफ होगा वो उत्तर होगा, ठीक है। और हाँ, अगर सीधा सीधा बोले तो एक और भी सवाल है, वो बड़ी से बड़ी संख्या बताओ जो नब्बे, एक सौ आठ और एक सौ छब्बीस को पूरा पूरा विभाजित करे, ये भी पूछा गया सवाल है। सिर्फ रिवीजन करना है, कुछ नया नहीं लाना है, तरीका सीखना है। देखिए पेपर में हो सकता है यहाँ गिनती बदल सकते हैं, उनचास की जगह आपको कुछ और दे दें, ये बदल दें, ये बदल दें, लेकिन ये मॉडल ऐसा रहेगा। ये मत उम्मीद में जाना कि एग्जाम में भी तुमको उनचास, उनसठ, एक सौ नौ देंगे, क्योंकि पीछे परीक्षा में आया था तो यही आएगा, जस्ट यही आएगा। हाँ हो सकता है ऐसा, लेकिन गिनती बदल सकती है, तो थोड़ा अपना दिमाग लेके जाना है, घर पे रख के नहीं जाना है, मोबाइल रख के जाना घर पे, दिमाग नहीं। चलो क्वेश्चन अगला, वो बड़ी से बड़ी संख्या बताइए जो नब्बे, एक सौ आठ व एक सौ छब्बीस को पूरा पूरा विभाजित करे। सोनम दुबे का आंसर अठारह, ठीक है। सुनिए, बड़ी से बड़ी संख्या बताइए जो कि नब्बे, एक सौ आठ व एक सौ छब्बीस को पूर्णतः विभाजित करे। सुन लिया ना, आंसर बताओ। देखिए इसमें कुछ घटाने वाली बात नहीं है, सीधा सीधा सवाल है, कुछ शेषफल उषफल का लोचा नहीं है। तो इस तरह के सवाल में सीधे सीधे क्या होगा, एच सी एफ होगा। क्या होगा, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होगा। अठारह आंसर आएगा। क्या आएगा, अठारह। अगला सवाल बढ़े। ऐसे सवाल परीक्षा में पूछे गए हैं जो मैं दिया हूं, अगर अभी जुड़े हो तो थोड़ा देर देखो तो समझ में आएगा कुछ। तीस व चालीस के बीच अभाज्य संख्या बताइए, पूछा गया परीक्षा में कई बार।
बतावा हो सब भाई, चला बतावा। 2019 में पेपर में आया ये भी। कितने लोग बताएंगे 30 व 40 के बीच? देखो बहुत आसान है भाई साहब, पहले तो 31 है, इनका कोई सहाय नहीं है, आगे पीछे नहीं है इनके। 32 के तो ऐसे लगे हैं सब पचासों फैक्टर, इसके भी हैं, इसके भी हैं, इसके भी हैं, इसके भी, इसके नहीं हैं, इसके भी नहीं हैं, इसके भी हैं। तो 31 व 37 ना भैया, कहो दादा, तो ये हैं, बाकी तो सबकी हो गई। मुके महेश गलत है आपका। उनतालीस जो है ना, 39, उसका फैक्टर है 3 भी है, 13 भी है। अगला सवाल आगे बढ़े। ये सब जितना पढ़ाया हूँ पिछले 4 चैप्टर से प्रैक्टिस है। अगर सारे सवाल अभी बता ले रहे हो तो मान लो परीक्षा में आप पास हो, और नहीं बता पा रहे हो तो भगवान मालिक हैं आपके, फिर और क्यों नहीं है। चल बदलना। 0.35 को भिन्न रूप में बताइए, भिन्न रूप में फ्रैक्शन में चेंज करिए, कैसे करेंगे जानते हैं ना इसको, बहुत आसान होता है, इसमें कुछ बड़ा नया तो होता नहीं। आइए बता देता हूँ। सबसे पहले ये नंबर को लिखते हैं प्यार से। शॉर्टकट तरीका ये है कि नंबर लिख के ऐसे गिनती खींचते हैं, मतलब लाइन, फिर 1 2, फिर दशमलव आ गया, 2 अंक पर दशमलव है तो दो ठीक शून्य लगाते हैं, 1 लगा देते हैं, आंसर हो गया। ये शॉर्टकट तरीका है। विस्तृत तरीका क्या है? विस्तृत तरीका ये है कि बिना बताए दिल मानता नहीं है। देखो इनको ऐसे लिखते हैं, 2 अंक पर दशमलव है तो ऊपर 1 के बाद 2 जीरो से गुणा करते हैं, मान पे कोई फर्क ना पड़े इसलिए उतने से भाग भी करते हैं, जिससे इनको काट दें तो कोई फर्क ना पड़े। गुणा करते हैं इतना आता है, पीछे से 2 अंक पे दशमलव पटक देते हैं, फाइनल में आता वही है। लेकिन अभी ये फ्रैक्शन डिवाइड हो सकता है, कुछ सिंप्लीफिकेशन इसमें हो सकता है, तो इसको लास्ट स्टेप तक सरल करते हैं, ऐसे छोड़ते नहीं हैं। जयंत का सही है, महिमा यादव का भी सही है।
इनको हल करेंगे पाँच सते पैंतीस और बीस पंचे सौ, तो इसका आंसर सात बटा बीस होगा जो फाइनल आंसर होगा। हम्म, फाइनल आंसर होगा, ठीक है। ये आंसर नहीं है यहाँ पे, यहाँ पे आंसर नहीं, फाइनल आंसर वो है, समझ रहे हो ना। हम्म, जैसे जो कोई निब्बी निब्बा बने घूमते हैं वो फाइनल नहीं होते हैं, लास्ट में जिसके साथ शादी हो जाती है ना वही फाइनल होता है। एग्जाम्पल समझ रहे हो ना, रिलेट कर पा रहे हो ना। तो ये भी वैसे है लेकिन आंसर नहीं है, फाइनल डिसीजन हुआ है। तो आगे दशमलव वाला भी मैं बताया हूँ। अच्छा एक और, एक और देखो, zero point one nine five. अब आसान है, दिया है तो हमें छापना है तो सही है। हल करेंगे तो क्या आएगा बताइए, इसका मान बताइए, बताइए क्या आएगा। ये भी पढ़ाया हूँ। सक्षम की बहुत शिकायत आ रही है, इन्हें अब हम गड़बड़ करने वाले हैं। जल्दी करें, आंसर दीजिए, पेपर होने वाला। देखो अब तक तो पढ़ा है नहीं, हम्म, कम से कम पेपरवा टाइम तो पढ़ लीजिए, इतनी तो शर्म करिए। घर वालों ने पैसा दिया उम्मीद से ना, और कुछ ऐसे जो नई नई जिनकी शादी वादी हुई है अभी आए हैं नए नए घर में, तो वो लोग पैसा वैसा लगाए हैं इतना, तो कम से कम तो पढ़ लीजिए। समझ रहे हो मैं ऐसा काहे बोल रहा हूँ? बहुत से ऐसे भी कैंडिडेट होते हैं जिनकी जब शादी फिक्स हो जाती, तय हो जाती ना, लोग नाम लिखा देते हैं DELED में, ठीक है, या फिर होने वाली होती है तो फिर ना उनको पैसा देना है ना फीस देना है, कोनो मतलब नहीं है, तो काहे पैसा खराब कर रहे हैं। पढ़ लीजिए, फेल हो जाएंगे, बैक लगेगा, फिर घिर आएंगे इधर का उधर। अब तो पढ़ लीजिए, सही बोल रहा हूँ ना, सब समझ रहे हो? चलो इसका आंसर सी वाला होगा। क्या होगा? सी वाला ना। तो आगे बढ़े, ये बताइए अगला क्वेश्चन, सबसे छोटी भाज्य संख्या, रोज पूछता हूं, सबसे छोटी भाज्य संख्या बताओ, जल्दी बताइए। ये लपेट गया थोड़ा, इसको छुड़ाऊंगा मैं।
महिमा यादव बहुत अच्छा, वेरी गुड। जयंत सिंह, सौम्या ठीक है, साक्षी। सबसे छोटी भाज्य संख्या, बहुत अच्छा, वेरी गुड। भाज्य संख्या सबसे छोटकी वाली चार है, वही जिसका फैक्टर, जिसका गुणनखंड दो से अधिक हो, है ना, मतलब वन और उसको छोड़ के कुछ और भी हो, बस चाहे एक का हो। आगे क्या क्या पढ़े हैं अभी तक? गुणात्मक प्रतिलोम, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स बताइए, इसका गुणात्मक प्रतिलोम बताइए क्या होगा, जल्दी करें। बहुत अच्छा, very good very good very good. Option दे दें, माइनस तीन बटा पांच, पांच बटा तीन, सी वाला है का ना ना आप दी तीन में बताओ। चलो सबसे पहला जवाब अंकित शुक्ला का है, सोनम दुबे, आ, श्वेता, जयंत, इंदु, सरिता, सौम्या, अंकित, वेरी गुड। भैया देखो चचा, गुणात्मक में क्या होता है, केवल भिन्न पलटती है, चिन्ह नहीं बदलता है, बस याद रखना, गुणात्मक में चिन्ह में कोई बदलाव नहीं होता है। सो इसका आंसर बी हो जाएगा, नॉट बी भी नहीं लिखना ऐसे ऐसे, सबसे डेंजरस शब्द है ये, ऐसे नहीं लिखना। चलो देखिए, जितना मैं प्रैक्टिस करवा रहा हूँ पूरे गारंटी से बोल रहा हूँ, अगर आपने बीस दिन प्रैक्टिस कर लिया, पास कराने की पूरी गारंटी है, और पंद्रह अठारह नंबर तो आराम से मिल जाएगा। तुम कहाँ चाहते हो बीस दिन में पूर्णांक दिला दें? इतना बेवकूफ़ तो नहीं है हम। जो पहले शुरू से जुड़े हैं उनको तो पक्का मिलेगा पूर्णांक, लेकिन वो नहीं मिलेगा जो पढ़ रहे हैं। ये नहीं केवल जुड़े हो हमारे साथ हमारा थोबड़ा देख के पूर्णांक मिलेगा, नहीं, आई पे नहीं मिलने वाला है। इसमें कौन बड़ा है बताइए, ऐसा पेपर में आता है। अगर इसको क्यू बोलें, इसको पी बोलें, तो बताओ कौन बड़ा है, पी या क्यू? पी या क्यू कौन बड़ा है? इसका एलसीएम क्या होगा? One upon seven, three upon five, ऐसे पूछा जाएगा परीक्षा में।
बहुत अच्छा। शिरोमणि शर्मा, ठीक है, इनका पी आ रहा है। शिवा, राधा, शिवानी, सौम्या, अम्बरीश, तान्या, ठीक है। देखो भैया मोटी मोटी बात समझो, यहाँ पे आंसर बताऊं क्या मैं? आंसर बताऊं का? देखो बता ही देता हूँ, सब्र करो थोड़ा, तसल्ली रखो। देखो इनको हल करने का जो तरीका है, एक तो ये है कि पाँच से अगर आप इनको भाग करोगे शॉर्टकट में, दशमलव में जाएगा तो जीरो पॉइंट सिक्स जाएगा समथिंग ना लगभग। इनको जब भाग करेंगे तो भैया ये बीस बनेगा, तो बीस में दो बार जाएगा, जीरो पॉइंट टू जाएगा समथिंग लगभग में ना। तो ये साठ पैसा है, ये बीस पैसा है, तो भैया साठ पैसा चौन्नीस ज़्यादा है नहीं, अठन्नीस ज़्यादा है ना, तो ये बड़ा ही छोटा है बस। लेकिन दूसरा का तरीका देख लीजिए, थोड़ा मजबूत वाला। दूसरा का ये है कि तीन बटा पाँच दोनों लिखिए, दोनों का एलसीएम निकालिए, दोनों का एलसीएम पैंतीस होगा तो पैंतीस को दो जगह लिखिए ऐसे, समझना। अब एलसीएम में पहली भिन्न के हर से भाग करिए, पैंतीस में पाँच से भाग करेंगे सात आएगा ना। अब सात का तीन में गुणा करो इक्कीस, वही तरीका आगे करो। एलसीएम पैंतीस में सात से भाग करो पाँच आएगा, पाँच का दो में गुणा करो दस। आप देखो इनमें भी कंपेयर कर सकते हो तुम, इक्कीस बटा पैंतीस और दस बटा पैंतीस में कौन बड़ा है, तो ये बड़ा है। दोनों तरीका में कौन अच्छा लगा बताओ। मनीषा सिंह बहुत अच्छा, जयंत, ज्योति, सक्षम को पाँच मिनट के लिए होल्ड किया गया है, पाँच मिनट आराम कर लें अभी, ये बहुत मेहनत करें। और मैंने नहीं किया है, रोहित सर ने किया है, मुझे दिख रहा है। इनका एलसीएम का हो भैया एक बटा सात और तीन बटा पाँच। ठीक है, बहुत अच्छा। बहुत से बच्चे ट्राई कर रहे हैं, जो नहीं कर रहे हैं उनको मैं बता देता हूँ। देखिए ध्यान दीजिए। हम्म, सबसे पहले क्या होता है इसमें सब बता रहा हूँ। अंश का एलसीएम।
हर का एचसीएफ, ठीक है, ये होता तरीका। अंश का एलसीएम यानी वन व थ्री का एलसीएम, हर का एचसीएफ यानी सात व पाँच का एचसीएफ, ठीक है। तो वन थ्री का एलसीएम करेंगे तो तीन ही रहेगा, पाँच सात का एचसीएफ वन होगा यानी तीन बटा एक, मतलब तीन कह सकते हो। क्या होगा, तीन होगा ना भाई, वन थ्री का एलसीएम तीन होगा ना कि नहीं? अरे तीन कहाँ से होगा यार, एक मिनट सॉरी, रुको रुको रुको, वन और थ्री का एलसीएम क्या होगा? सही है, ऐसी संख्या जिसका कोई कॉमन फैक्टर ना हो उनका एलसीएम सदैव उनका गुणनफल होता है। यानी तीन एक ऐसी संख्या है जो वन से भाग करने पर भी कट जाएगी, तीन से भी पूरा पूरा कट जाएगी, तो तीन ही होगा। इनमें कोई कॉमन फैक्टर नहीं है तो इनका क्या होगा, वन होगा एचसीएफ। सही है, बढ़िया। चलिए आगे बताओ, इसमें क्या लिखोगे, छोड़ो हटाओ, लिखो क्वेश्चन। कौन परिमेय संख्या है निम्नलिखित में, कौन परिमेय संख्या है? अंडर रूट इकतीस, अंडर रूट उनचास, अंडर रूट इकतालीस या अंडर रूट बावन। इनमें कौन परिमेय संख्या है या फिर कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर डाल दो यहाँ पचास, कोड ही तो लिखना है, क्या दिक्कत है, लिख लो, कुछ भी लिख लो। बताइए। ठीक है, बहुत अच्छा। सबसे पहला जवाब इसमें अगर है किसी का तो वो है भाई शिवानी दुबे का, मनीषा सिंह, महेश, स्वाति। ये अपरिमेय है विकास, इसका वर्गमूल पूर्णता निकलेगा नहीं, यही है परिमेय, प्लस माइनस सात आएगा। ये भी अपरिमेय है, ये भी अपरिमेय है, इससे कोई मतलब नहीं। एक्स एक्स वी रोमन अंक है, बताओ ये किसका रोमन अंक है? पंद्रह, पच्चीस, तीस या फिर चालीस का? किसका रोमन अंक है? ट्रिग्नोमेट्री वाला तो कुछ इसमें मुझे दिख नहीं रहा है। अगला आगे बढ़े, प्रैक्टिस बहुत जरूरी है। चलो क्वेश्चन है, निम्न में कौन संख्या पांच से पूर्णतः विभाजित है? देखो मैं गोंच दे रहा हूं, जो भी तुम सुन रहे हो ना, क्या लिख रहा हूं। निम्नलिखित में से कौन सी संख्या पांच से पूर्णतः विभाजित है? कितने लोगों को रूल याद है विभाजिता वाला? बताइए। भाग नहीं करना, तुरंत बताना, फटाक दे बताना है, मुंह से निकला कि आंसर आए। मानवीर दीक्षित, कृष्णा यादव, राहुल ज्योति, जल्दी करिए फटाफट, पांच घंटा नहीं, इतना सोचने का टाइम नहीं है, निकल गई बात इतने में। सीसी बोल रहा है कोई, बीबी बोल रहा है, मतलब तुम लोग ढंग का बोलते हो नहीं करते हो, क्या कर रही हो? हम्म, ऐसी संख्या जिसका लास्ट का डिजिट जीरो या पांच है, उसकी शक्ल देखो, वही होगी पांच से विभाजित, बाकी नहीं होगी। पांच के पहाड़ा में पाँच एक पाँच, पाँच दूना दस, पाँच तीन पंद्रह, पाँच चौका बीस, पचम पच्चीस, लास्ट में हमेशा पाँच पाँच आता है, पाँच पाँच आता है, कभी जीरो आता है बस। तो ये सी वाला सही है बस, सी सी मत लिखो, लेकिन बदल जा भैया, बदल जा बाबू। अगला देखिए प्यार से देखिए, पहले देखो मैं बता रहा हूं इसमें क्या करना है। इनमें कौन सी संख्या चार से पूर्णतः विभाजित है?
फोर से कंप्लीटली डिविजिबल नंबर कौन सी है? जवाब दीजिए, जल्दी करिए, सब्र ना रखिए, फटाफट बताइए। सौम्या कमेंट आ रहा है, संदीप मुंदिंकेरी, अर्पित, बहुत अच्छा। ऐसी संख्या जिसका लास्ट का दो अंक मिला करके वो संख्या चार से कंप्लीटली डिविजिबल हो, तो ऐसी संख्या को हम फोर से कंप्लीटली डिविजिबल बोल सकते हैं। तो भैया हो, ए में से कौन कटेगा चार से कंप्लीटली डिविजिबल? बत्तीस, तो बी हो जाएगा। अब कुछ लोग बी भी लिख रहे हैं, अभी भी दीदी लिख रहे हैं, तो क्या करें, इनको जाने दो, लिखने दो। ए भैया, अबे यार चल जा, या तो तुम बिगड़ जा दो, मैं एक काम करना, या तो आर या तो पार। चलो यक्स से भाग करेंगे, यक्स की पावर फाइव को यक्स की पावर फोर ले जाएंगे और इनको ऐसे जीरो लिखेंगे। तो मुझे इसमें भाज्य बताओ, भाज्य बताओ, डिविडेंड क्या है? जल्दी करिए, इतना टाइम नहीं है। हम्म, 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 हम्म। ठीक है, अच्छा जब तुम जान ही गए हो तो फिर काहे को सब्र रखना, नहीं सब्र मत रखो, एकदम बेचैन हो जाओ। चलो बताओ, यक्स की पावर फाइव डिवाइड, अबे रुक जा, ऐसे नहीं लिखना भैया, प्लस फोर। शेषफल बताइए, इसको क्वेश्चन नंबर लिख लीजिए, ये कोड नंबर है, क्वेश्चन नंबर नहीं है। कोड नंबर इसका है फिफ्टी थ्री। फिफ्टी थ्री बताओ क्या आएगा? मनीषा सही है, निधि यादव, राहुल मौर्य, राम गोपाल, स्टूडेंट कैरियर। चला भैया आवा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एक्स पावर फाइव, ये डिविडेंड है।
क्या समझा? अरे डिलीट कर रहे थे हम, ऐसे बोलते हैं कभी कभी कड़िंग कड़िंग कड़िंग। देखो ये इसको साइड रखो, अब देखो यहाँ पे आ गया भैया, इनको भाग करोगे जब आप, ये तो निपट जाएंगे, ये फोर बचेंगे लास्ट में बेचारे, तो फोर में इनका भाग भाग जाएगा नहीं, तो क्या होगा शेषफल? वही होगा जो साथ में लटका हुआ है फोर ना, चार होगा। और आगे अच्छा ईमानदारी से ये बताओ कि आप लोग कितने कितने घंटे पढ़ते हो? सिर्फ पढ़ना, बाकी ये कुछ नहीं कि पढ़ रहे हो, मोबाइल में देख रहे हो, ऊपर से मैसेज आ रहा है, हाय सोना क्या कर रहा है, तो ये सब नहीं करने का, सिर्फ पढ़ने का है, सिर्फ पढ़ना, साथ में दूसरा कुछ नहीं। कितने लोग ईमानदारी से बताना, दिल पे हाथ रख के, उसकी कसम खा के, DELED वालों से पूछ रहा हूँ यार। देखो चिल्लाते चिल्लाते ना आवाज़ बड़ी गड़बड़ हो गई है। मैं पानी लेके आता हूँ, थोड़ा दो मिनट का लंच हुआ है, तब तक सभी कहीं जाना नहीं, मैं कमेंट देखता रहूँगा। चलो बताओ, तब तक मैं कमेंट देख रहा हूँ। हिमांशु सक्षम, हम्म कमेंट दिख रहा है भैया। कोई कह रहा है पार्ट टाइम जॉब करते हैं, ठीक है, अच्छा है, सब्र रखो थोड़ा। निधि कह रही छः घंटे, भाई झूठ नहीं बोलना है, देखो झूठ बोलोगे तो गड़बड़ है। मुझे नहीं पता कि ये ये छः घंटे पढ़ सकती है, कभी नहीं, ऐसा संभव ही नहीं है कि छः घंटे पढ़ लें। लड़कियों का पढ़ने में कहाँ मन लगता है, जितना अच्छा सोने में रहता है ना। बना लो, खा लो, सो जाओ, क्या दिक्कत है, पढ़ाई लिखाई करके किसका भला हुआ है, सही बात है ना। तो मैं आ रहा हूँ, मेरा पानी भर रहा है, आज भर जाएगा। चलो थोड़ा चेंज होता रहेगा। अब अंजनी ने ईमानदारी से सही सही बताया है कि एक घंटा पढ़ते हैं, ये बात हम भी मान सकते हैं। हम्म आधा एक घंटा बोले तो लगे हाँ पढ़ते हैं।
शालिनी दो तीन घंटे ही पढ़ पाती हूँ, फिर भी भूल जाती हूँ। हम्म, अच्छी बात है। जो भूलना चाहते हैं वो भुला नहीं पा रहे हैं, और जो याद करना चाहते हैं वो याद होता नहीं है। जिंदगी यही तो है। उससे पूछो जो किसी को भूलना चाहता है, कहाँ भूल पा रहा है, बहुत दिन से कोशिश कर रहा है। और जो पढ़ने वाले हैं उनको याद नहीं आ रहा है, भूल जा रहा है। हम्म, सही बात है। मैं कब बोला कि दिन रात पढ़ो, मैं तो सिर्फ पूछ रहा था। चलो तो ये क्वेश्चन हो गया, आगे बढ़े। हाँ तो भैया इसमें आपका एक मीटर किलोमीटर वाला है, वो भी है, उसको भी देख लो। क्वेश्चन नंबर पचपन मान लीजिए, इसको लिखिए। थर्टीन पॉइंट फाइव किलोमीटर में कितना मीटर, बताइए, जवाब दीजिए। तेरह सौ मीटर में कितना किलोमीटर? ठीक है, आएगा, याद होगा। थर्टीन पॉइंट फाइव के एम मतलब किलोमीटर में कितना मीटर। देखिए सबको पता होना चाहिए, बहुत आसान है, बताते बताते मैं खुद ही उब जाता हूँ। सबको पता है कि वन किलोमीटर बराबर एक हजार मीटर है ना। तो वन किलोमीटर में एक हजार मीटर होता है, तो थर्टीन पॉइंट फाइव है, तो इनको एक हजार से गुणा करो तो ये वन थ्री फाइव के बाद में तीन जीरो लगेगा। यहाँ पर एक अंक पर दशमलव है तो यहाँ पर एक अंक पर दशमलव लाख ढकेल दो तो कितना हो जाएगा। मोटा मोटा नहीं दिख रहा ना वहां पे, तेरह सौ मीटर कितना, तेरह सौ मीटर ना।
यहाँ देखो, चूंकि एक मीटर बराबर एक बटा एक हजार किलोमीटर, इसलिए क्या तेरह सौ मीटर बराबर क्या हो जाएगा, तेरह सौ बटा एक हजार, एक दो दो से दो निपट गया, वन पॉइंट तीन किलोमीटर। कितना, वन पॉइंट तीन किलोमीटर ना। समझ में आया? पेपर में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देख लिए ना, इससे ज़्यादा मौका नहीं देते देखने के लिए। चलिए आगे थोड़ा बहुत जिंदगी से संबंधित सवाल कर लीजिए। लिखिए, यदि बादाम का मूल्य बारह सौ पचास रुपया पर केजी तो पचास ग्राम का मूल्य बताओ। इस तरह का सवाल बताइए, सबको पता होना चाहिए ये, चाहे परीक्षा में आए ना आए, दुकान पे जाना पड़ता है ना। एक एक ग्राम का तुम्हें पैसा पता होना चाहिए। अक्सर कभी कभी दुकानदार ऐसा करते हैं ना, थोड़ा सा दो ही ग्राम ज़्यादा हुआ तो पाँच रुपये ज़्यादा ले लिया, थोड़ा ज़्यादा है, कैसे ज़्यादा ले लिए। तुम्हें एक एक ग्राम की कीमत पता होनी चाहिए, मैथ वाला स्टूडेंट हो। देखिए ठीक है, देखो भैया यहाँ आप सबको पता है, अगर केजी में बात करें तो वन केजी में एक हज़ार ग्राम होता है, पता है ना सबको। तो यहाँ पे क्या है, वन केजी में एक हज़ार ग्राम है, और इधर साइड में अगर हम रुपया की बात करें या फिर क्या बात करोगे, फालतू क्या मतलब है, एक शॉर्टकट तरीका जान लो, छोड़ो। अगर सौ ग्राम का मूल्य निकालना है तो किससे भाग करोगे, सौ ग्राम का। भाई साहब अगर सौ ग्राम का मूल्य निकाल मूल्य निकालना है, ये एक हज़ार है ना ग्राम को मान लो, इसको दस से भाग करोगे ना, बताओ अगर इसको दस से भाग करेंगे तो सौ ग्राम आ जाएगा। एक हज़ार ग्राम को दस से भाग करें सौ ग्राम हो जाएगा ना। तो अगर इसको दस से भाग करने पर ये सौ ग्राम बन जा रहा है तो आप जो बारह सौ पचास है ना जितना एम आर पी, उसको दस से भाग करो, दस से भाग करो क्या आएगा, सौ ग्राम का मूल्य आ जाएगा एक सौ पच्चीस। सौ ग्राम का कितना, एक सौ पच्चीस आ गया ना, तो पचास ग्राम का उसका आधा हो गया।
ये तरीका सही रहेगा ना, बस आसान है। एक बार फिर सुन लीजिए, अगर इस तरीके से किसी वस्तु का कीमत निकालना है, ठीक है, तो आप ये देखो कि वन के जी में एक हज़ार ग्राम होता है। पहले हम उस ग्रा, एक हज़ार ग्राम को सौ ग्राम बनाएंगे। कैसे भैया? एक हज़ार ग्राम को अगर सौ ग्राम बनाना है तो दस से भाग करो तो ये सौ ग्राम बन जाएगा। तो अगर हम उस वजन को दस भाग में बांट करके सौ ग्राम बना ले रहे हैं तो जो मूल्य है उसको भी दस भाग में बांट लो। बस ये शॉर्टकट तरीका हो गया आंसर निकालने का। तो ये सौ ग्राम का आ गया, तो पचास ग्राम का इसका आधा हो जाएगा, साठ दूना एक सौ बीस होता है, साढ़े बासठ हो जाएगा, सिक्सटी टू पॉइंट फाइव आंसर आएगा। सभी को समझ में आया ना ये बात? चले आगे। तो इस तरीके से आप इसमें रिवीजन कर सकते हैं, बहुत कुछ है रिवीजन करने को, बहुत चीज़ें हैं। परसेंटेज का चैप्टर भी मैं पढ़ाया हूँ, प्रतिशत वाला, पढ़े हो कि नहीं? परसेंटेज पढ़े हो? आज पढ़ाऊंगा नहीं, आज सिर्फ प्रैक्टिस हो रहा है। तो चलो बताओ, संख्या 120 का 95% कितना आएगा? आसान है, 120 का 95 से गुणा करो, 100 से भाग करो, एक जीरो से एक जीरो निपट गया। भाई साहब इनका गुणा कर लो, काटना मत नीचे, अभी नहीं गड़बड़ हो जाएगा, सिर्फ गुणा करो। बारह पंचे साठ हासिल छः, बारह नौ एक सौ आठ, नौ दूना अठारह हासिल एक, नौ एक कम नौ एक दस, एक सौ आठ, एक सौ आठ और छः, आठ से चौदह, एक सौ चालीस ना। क्या यार ये तो सही हो जा रहा भाई, एक सौ चालीस आएगा का? एक सौ चालीस आ रहा है का भैया? अरे ऐसे कैसे हो तरीकी, कहाँ दिमाग जा रहा है? एक सौ बीस का पंचानवे परसेंट, एक सौ बीस का पंचानवे परसेंट उससे ज्यादा कैसे हो सकता है? कहाँ गड़बड़ा रहा है यार? बारह पंचे साठ हासिल छः, यही तो होता है। बारह मैया एक सौ आठ, आठ छः, आठ छः चौदह, एक सौ चौदह होगा ना यार। हाँ आप सही है, ठीक है, अब अच्छा है। तो एक जीरो से एक जीरो कट गया, एक एक चार होगा, एक सौ चालीस नहीं होगा। गुड़ा में गलत था, कितना होगा? एक सौ चौदह।
किसी को कोई डाउट है तो बताइए, कोई तकलीफ नहीं ना? अब देखो एक बहुत ही अच्छी चीज दिखा रहा हूं, देखो मगर प्यार से देखो मगर। ऐसे कैंडिडेट जो DELED वाले हैं, स्पेशली DELED वाले हैं, वो विशेष रूप से ध्यान देंगे। अगर मिल जाएगा तो ठीक है, नहीं मिलेगा जाएं अपने घरे। नहीं मिल रहा यार, तुम लोग की किस्मत में ही नहीं, जाने दो। हाँ, ये इसके बारे में बता देते हैं। देखिए, जो कैंडिडेट इस बैच को ज्वाइन कर रहे थे और नहीं कर पाए ना, बहुत से कैंडिडेट का कई बार पेमेंट फेल हो गया है, बहुत से कैंडिडेट का पैसा फंस गया, जिनका पेमेंट नहीं हुआ दोबारा रिटर्न आ गया, तो उन लोगों के लिए हम मौका दे रहे हैं बारह तारीख को, ठीक है, समझ रहे हैं ना। इसमें मैंने अलग से एक सेक्शन बना रखा है जिसमें पचास बच्चे इनरोल होंगे। तो अगर आप लोग चाहते हैं जो भी बच्चे इसमें इनरोल कर रहे थे BASIC maths सीखने के लिए, वो कल बारह तारीख को इनरोल कर सकते हैं इसी सेम पुराने वाले ऑफर वाले प्राइस में, ठीक है। तो नंबर जो दिए गए उन पर संपर्क करिए और कल जरूर कर लीजिए जो भी करना चाहता है। इसका स्क्रीनशॉट लेकर के व्हाट्सएप पे भेज दीजिएगा, आपको कर दिया जाएगा ज्वाइन। इसका स्क्रीनशॉट व्हाट्सएप पे भेजेंगे तो जरूर मिल जाएगा, ठीक है। पूरे दो साल के लिए, सॉरी एक साल के लिए कंप्लीट एनसीईआरटी बिल्कुल जीरो से सिखाया जाएगा। अगर math में कुछ भी नहीं आता, सिखाने की पूरी गारंटी है। अगर आप DELED के छात्र हैं तो परीक्षा के बाद देखेंगे, अभी सिर्फ इनरोल हो जाएंगे बस, अभी ज्वाइन हो जाएंगे, DELED की परीक्षाएं खत्म हो जाएंगी तब देखना शुरू करेंगे आप। तब तक आपका कोर्स बुक रहेगा, रिजर्व में रहेगा, कोई दिक्कत नहीं, कहीं जाएगा नहीं। अगर आप कम समय में सीखना चाहते हैं, इसमें रिकॉर्डेड फॉर्म में फुल कोर्स उपलब्ध है। आप सिर्फ एक महीना में पूरा बेसिक क्लियर कर सकते हैं, ओनली वन मंथ में। वन मंथ में पूरा बेसिक सीखने के लिए डेली आपको कम से कम तीन चार घंटे पढ़ना होगा। अगर तीन चार घंटे पढ़ते हैं तो एक महीने में सीख जाएंगे, ठीक है। याद रखें, अगर आपको सिर्फ बेसिक अच्छे से आती है ना, DELED का कोई भी सेमेस्टर आप पास कर सकते हैं। math बेसिक अच्छे से आती है, क्योंकि DELED में कुछ ज़्यादा होता नहीं है।
ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को, ढेर सारा थैंक यू। स्क्रीन पर नीचे मोबाइल नंबर चल रहे हैं, अगर आप ध्यान से देखें, वीडियो को दोबारा देखिएगा, संपर्क करिएगा। थैंक यू. किसी को कुछ कहना है तो बताओ, मैं कमेंट देख ले रहा हूँ। चलो, मम्मी का मगरमच्छ, हाँ बोलो भैया। तान्या, सक्षम, बहुत बहुत धन्यवाद। लाइट मैंने बंद कर दिया है थोड़ा, अंधेरी अंधेरी रात में देखो कैसे दिख रहा है अब। बोलो फटाफट, कमेंट देख रहा हूँ। इस्माइल भाटी, चुपचाप पढ़ाई कर लीजिए, बकता ही नहीं। एटी कह रहा है कि इंग्लिश वाली मैम से शादी करेंगे इंग्लिश सीखने के लिए। मतलब इतनी बड़ी कुर्बानी देने की क्या जरूरत है, ये बताओ तुम। इंग्लिश सीखने के लिए इंग्लिश वाली मैम से शादी नहीं। और बताओ। नहीं नहीं, तुम लोग मैम खोज दोगे तो कर लेंगे, ऐसी बात नहीं है। कहीं मैम ऐसी मिल नहीं रही है कि जो PVR study को संभाल सके, इसीलिए नहीं हो रही है। एक मैम मिली है अभी, थोड़ा रोती ज़्यादा है वो, इसलिए अभी वो रो रही हैं। देखते हैं, चलो आप लोग खोजना, तब तक खोजना फिर मुझे बताना, ठीक है। हमें लग रहा है मेरी ग्रह आ गई है और <laughs> मुझे आज मार पड़ने वाली है, तो तुम लोग जाओ भैया, चलो ख़त्म। आज की कहानी यहीं पर एंड होती है। सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। और अरे ऐसे मजाक में बोला यार, ऐसी बात नहीं है। अब मेरे मजाक को सीरियसली मत लिया करो, ठीक है। फिर बंद कर रहे हैं। सभी को बहुत बहुत थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद। कुछ कहना है तो बताओ। <laughs>